वेलकम टू माय जोपीशन टुटोरियल चैनल आज हम देखिए आप एक लास नाइन जो कि हमारा प्रोविल्टी है यह क्लास नाइन तक नहीं सभी बच्चे इसे देख सकती है क्योंकि यह प्रोविल्टी का हम बेसिक आपको बता रहे हैं यहां पर हमको यह होता है कि हमारा ज प्रोविल्टी का का पढ़ने जा रहे हैं तो देखिए स्वर पता हम प्रोविल्टी को प्रोविल्टी की जो मिलीव संक्रपना थी का जो विखास हुआ वह आसर जनक ठंसे वा मतलब आपको एक अध्भूत लगेगा मतलब आप सुचेंगे कि इसका विखास कैसे हुआ को यह कौन से व्यक्ति थे जिन्हों ने इसका विकास किया तो बता दें वह मतलब एक जुवारू था जिए वह खेलता था तो उसके दिमाग में प्रोबिल्टी की मतलब वो तो जानता नहीं था कि प्राइकता ही एक उसके कुछ प्राइक्टा थे तो देखी हम उनको बताते ह आगे रिखने नाम क्या था सेही लीइर क्या नाम था उतनें ये डिमेरे नाम अज उस्मेज पार्य। वह समयनित में में को लेकर वह किसके जुवारू था जो जुवा खेलता था अथार देखा जो हमारा प्राइकता है जिसे हम प्राइकता जिसे हम प्रोविल्टी करते हैं जिसे हम पढ़ते हैं अगर उसका इतियास के बाएं जाने तो समझे जिवारू था उसने इसकी खोज की लेकिन देखिए इसके तो कुछ दि ऐसे सोलब करने विए कि आप सब देजीये कोशेशन उन्से किके करने कंड़िक उनंसे कहता है कि जो एंसर दिवीए तो आप सुचेंगे question क्या था का कई द फासकल को इन समझ्शाओं को हल करने में काफी रूची लगनी लगे जो पासकल बैग्याईने थे उन्हें जभी जबकने लगे willły fresh प्रांसे के फासे को सवाल को सुचे मतलब देखे सुने और उन्होंने समझा तो उन्हें बहुत मतलब इसमें रूच याने लगी जैसे आप प्राहिता के कुछ सौल करते हैं गुबाड़े का अगर एक मिला दिया जाए तो बहार निकाने तो क्या प्राहिता हो सकती यह सब टाइब की कुछ तो वैसे ज इनकी क्या थी इनकी उसी काम के प्रतिंकी इच्छा होने लगी मतलब वाकरी में कैसे हो सकता यह सूचने लगे और इसमें उन्होंने अपना समय दिया समय वैति किया तो आगे देखे इन्होंने मिलते हैं एक और गयाने से वह इन समय पर अध्यान करने लगें वह क्या करने अमधे नमा के साथ चाचावी की पहले की जो नाम नाम पियर दीप फर्मा उनके साथ इन्हों निए चाचा क्या अपना जो वारो पोस्तस को रख और इंका जो य appeals कोशल करिषार का ता जो स्रहरमत थी इनकी इस चीज को वहां पर प्रस्तुत किये तो देखिए क्या होता आगे पासकल और फर्मा ने किसने बेजल पासकल जो ब्लैज पासकल है और फर्मा इन्हों ने अलग-अलग होकर सोतंत होकर इन समस्याओं को अलग-अलग हल किया प्राहित्य बोख्व सीहow ébyrs प्राहित्य सिधान का आरंब हुआ यहीज अभू है इस प्राहित्य सिधान का विकास होता है आपOh फें प्राहित्य का विकास कैसे हुआ है संसे फ़हले एक जिवारू था जो सोले से चोगरने स्वी में पासा के समय जब वो कुछ खेल लाता पासा खेल लाता उसे दिमार्ट में कुछ कोश्चन आए उनको सवालों का जवाब पाने के लिए वो एक महान बर गया है जिने दें ब्लेज पासकल उनके पास जाता है और अपनी वहाँ पे समझाय को प्रसु पूछने लगे उन्हों के दूख है उनका नाम था पीया दीफर्मा क्या नाम था प्राइड़ी फर्मा इंके साथ लिनों ने चाचा किया और अपनी इमत प्रिस्फित की तो इन्होंने अलग अलग होका इनका हल ठूडा यही से हमारा जो प्राइटा है जिसे हम प्रबील्टी करते हैं आरब हुआ ज्योंकि हर एक बच्चों का अच्छा फ्लनवीग चैप्टर होता है तो आप सब को यहां पर अन्सो इसका मिलिदा कि प्रबिल्टी का विकास कैसे हुआ तुझे हम बताएं उसी से प्रबिल्टी का भीकास हुआ अब आगे हम बाताते हैं कि मतलब यह हमारे तक पैसे पहुचा यह तो इनकी बात हो गई वह दोनों ने सनी करें कॉंते बलेच पास्कल उनकी क्या है उनकी यह प्रतीमा है बलेच पासξ questions कि यह प्रतीमा है जने आप सब देखिये याप और यह कब उनका जो था सब्सक्राइब चीफ्र sudah औहीं जो हमाले लिटव ढ़त थे जिनका नाम क्या था बात इकार नाम सुली। भैग्यारी ने मलें कको गड़ित थे जिए खेयों का सवाल था तो उनका नाम था प्युति दी यह हमारे के आई प्यूंप फर्मा थे ही ८774-1668 मंकृичес よ कहीप了吧 इस बचात करते हैं जो इस प्राइटता का विकास किए तो आए देखती है झीजण को दिवानी पूस्तक मतलब पहली पुस्तकती जो यह सबसे जरूरी आपको यह लाओ करना कि जो प्राहिकता की पहली पुष्टक है वह किसके टब brings जए आन लेका जैक कार्डन याद करें याद करेंगे नामरी यूप साथ कारें से और है झोजखिती है कि ज़ीन प्राहिकता चांस प्रकासित जो हिला नसिए, तो इसका जो सीशक है सीशक है इसका बुक ऑन गेम्स और चांस यह इसका सीशक है और आगे दिखिए यहां पर और है गईता की जो 1653 में इसे प्रकासित किया गया गई तक नहीं है यह वह प्रती है यह यह वह सन है शोटी पर लिक्रणक में प्रकासित के समय किया गया ता यह फैसे। कि कि मतलब इतना समय क्या हो रहा था या आकशा लिखने में समय करने से पहले गंड़ने में पहले चॉती जो होती है उसको दिखाना पड़ता है शुम्री जे प्रीकार का जांच करना पड़ता है उस प्रकार हम इसे प्राकासित करने में समय लग्ता है जाय और मुलपूर उससे प्रकासित कर दिया गया म Latinos से मांप्राप्त हो 305 इस पुस्तर पर जे बनुली पी लापलास और कौन थे गई तर के पी लापलास जिनका नाम आपने भी सुना होगा यह इंगा जो था समय गया था 3749 से 2827 एवं एम मार्कोव कौन थे एम मार्कोव 856 से 1922 और एन कॉल मोगरो और कौन है एन कॉल महत्पूर योगदान मतलब इससे देखा जा तुसे एक अकेली व्यति ने किसी इसने इसका खुश नहीं किया सबसे पहले यह प्राइक्ता का देखा जया तो प्राइक्ता जो था वह मुलब किसके दिमाग में कुछ खुड़ा पाता है यह किसके दिमाग में जुवारू था जुवा या पासा खेलता था उसके दिमाग में प्रती कुछ question उठे वो व्युवारू की इसने इसने के पास गया यह दाशनिक पकारते बलाईस पास केसं के पास अपनी समस्क्राइब को रूषन के लिए उनके पास घैती अब देखे जो ब्लाइज असकर तीज सुनते हैं मुद्ध यूंघ समझने की कुशिच करने इन्हें बहुत ही सिस्ति दीदे क prayer of introduce कर सम Barcelona के पास यह कर्मा कर लाज का विआ्छ है तो आगे ये क्या कते हैं आको पे उसको पास अपने प्राइता सिधान्त का यही से आराम वहा यहीं से विकास हुआ कि जब उन्होंने हर दूना तो अब यह हमारे तक कैसे पहुचा इसे हमारे प्राइता सिधानका विकास होते हैं उंक्याथ होक है उन्होंने सब कुछ पूचने वाले पहली कुछ थी इतालवी कौन से इतालवी घई गई तक के जे काड़न फुक नहीं मतलब पुस्तक लिखने वाले हैं कौन है ये जे कारडन पंदे सो एक से पंदे सो चेस्वी में लिखी थी और ये प्रेकासित कभी ये प्रेकासित हुई थी 1653 में अगर पुस्ता का सीसर पूछे तो क्या था बुक ऑन दा गेम्स और चांस ये इसका सीसर था अब देखिए इस बिसे पर कई गड़ तक ये थे कई गड मोगरो इन सवी का यहां पे महदबूर योगदान रहता है आई होप आपको यह समझ में आ गया होगा कि मतलब प्राइटा का विकास कैसे हुआ कौन खोजे और किसने से प्रेकासित किया यहां इस पुस्तर के सीसर कौन थे ये सवी के बारे में जो कि आपके अंसर पूछ थ हैं जैसे पासा क्या होता है तास क्या होता है और सिक्का क्या होता है इस सब के बारे में भी जानेंगे यह सब क्या होती है कैसे इस पर को सम बने इन सभी के बारे में हम संपूर जांकर या आपको अब नेश्ट वीडियो में बताएंगे यह आप से रिक्वेस्ट है कि हमार इस वीडियो